Good morning all of you. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है GyanXp के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज आपकी डेट है 12 जनवरी और आज हम आप लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण वह क्वेश्चन करवाएंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है आज का, हाल ही में लॉन्च किए गए आमंत्रण पोर्टल का उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन देख लेते हैं पहले, आमंत्रण प्रबंधन, आमंत्रण वितरण, आमंत्रण संबोधन या आमंत्रण पुरस्कार। ठीक है, जो आपका एक आमंत्रण पोर्टल है तो ये किस लिए बनाया गया है? तो किस लिए बनाया गया है ये आपका आमंत्रण प्रबंधन के लिए। आमंत्रण प्रबंधन को क्या कहेंगे? इनविटेशन मैनेजमेंट। अब ये कैसे करेंगे मैनेजमेंट? कि ये जो पोर्टल है इसमें, इससे हम किसी को क्या, गेस्ट को आमंत्रित कर सकते हैं। कौन करेगा? सरकार करेगी, इसलिए बनाया गया है। इसके अलावा जब 15 अगस्त 26 जनवरी होता है आप लोगों का, तो जनता वहां पे इकट्ठा होती है, उनको टिकट की बिक्री भी कर, की जा सकती है, तो इसलिए ये पोर्टल बनाया गया है। थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। सरकार की ई गवर्नेंस पहल के हिस्से के रूप में एक ऑनलाइन आमंत्रण प्रबंधन पोर्टल लॉन्च किया गया है। आमंत्रण पोर्टल का उपयोग गणमान्य व्यक्तियों, अतिथियों को ई निमंत्रण देने के लिए किया गया। जो मैंने आपको बताया था किस लिए बनाया गया है, इनविटेशन देंगे, आप पोर्टल के थ्रू दे रहे हैं तो क्या बोलेंगे? ई इनविटेशन। ठीक, गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस के कार्यक्रमों को देखने के लिए आम जनता को टिकटों की ऑनलाइन बिक्री के लिए किया जा सकता है। एक सेकेंड, समझ में आए आप लोगों को? चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में खबरों में रहा किलाउआ ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? ठीक, ये नाम याद रखिएगा, किलाउआ ज्वालामुखी ये किस देश में स्थित है? ऑप्शन देख लेते हैं पहले। हवाई अमेरिका, अमेरिका देश का जो एक राज्य है हवाई, ठीक, इंडोनेशिया, सिसिली या वेनेजुएला। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? किलाउआ ज्वालामुखी आपका जो है वो हवाई अमेरिका में है। ठीक, थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। अमेरिका के हवाई राज्य में स्थित किलाउआ ज्वालामुखी को ग्रह पर, कौन सा ग्रह? पृथ्वी ग्रह पर सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक माना जाता है। सक्रिय ज्वालामुखी क्या होते हैं?
एक्टिव वोल्केनो ये होते हैं जिनसे लावा जो है निरंतर निकलता रहता है। तीन तरह के ज्वालामुखी होते हैं आपके, एक तो ये सक्रिय हो गया, एक क्या होता है मृत ज्वालामुखी होता है जिससे कभी ज्वाला नहीं निकलेगा, ठीक है, मतलब लावा, ठीक है, उससे कभी लावा नहीं निकलेगा। और एक होता है सुसुप्त ज्वालामुखी, मतलब वो ना सक्रिय है ना मृत है, मतलब वो उससे लावा निकल तो नहीं रहा है लेकिन अचानक से इन फ्यूचर कभी भी निकल सकता है, तो वो बहुत ही खतरनाक होता है क्योंकि वहां पता नहीं चलता है कि कब निकलेगा, ठीक है। और अचानक से अगर उसके आसपास लोग हैं, अचानक से वो एक्टिव हो गया तो वो बहुत खतरनाक होता है। तो ये कैसा ज्वालामुखी है? सक्रिय ज्वालामुखी है, इससे निरंतर लावा निकलता रहता है। किलाउआ का शिखर हवाई ज्वालामुखी राष्ट्रीय उद्यान के अंदर आता है, ठीक है। एक राष्ट्रीय उद्यान है हवाई ज्वालामुखी का जो शिखर है इसके अंदर स्थित है। थोड़े समय के विराम के बाद किलाउआ ज्वालामुखी फटना शुरू हो गया है, ठीक। ये सक्रिय ज्वालामुखी है तो जाहिर सी बात है वो फटेगा ही। इसके पड़ोसी मोना लोआ दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी में पिछले अड़तीस साल में पहली बार विस्फोट हुआ है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसा कौन सा ज्वालामुखी है जो अड़तीस साल के बाद पहली बार विस्फोट हुआ है उसमें, तो ये नाम याद रखिएगा मोना लोआ, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी संस्था रेलवे स्टेशनों को ईट राइट स्टेशन प्रमाणन प्रदान करती है? ऑप्शन देख लेते हैं, F S S A I, N T P C, U N D P, F C I. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखिए ईट राइट स्टेशन, ठीक है, तो ये प्रमाणन देगी F S S A I, क्योंकि ये क्या है, ये संस्था क्या है आपकी, देखिए food safety standards authority of India, ठीक है। तो खाद्य सुरक्षा के लिए ये एक संस्था है जो बताती है कि हाँ, ये वेरीफाई करती है कि यार ये खाने योग्य है, खाद्य वस्तु ये सुरक्षित है, लोग इसे खा सकते हैं, तो ये सर्टिफिकेट प्रदान करती है। थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई द्वारा, देखिए इसका आप फुल फॉर्म याद रखिएगा, कभी कभी एग्जाम में डायरेक्ट यही क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि एफ एस एस ए आई का फुल फॉर्म निम्नलिखित में से क्या है। द्वारा ईट राइट स्टेशन प्रमाणन उन रेलवे स्टेशनों को प्रदान किया जाता है जो यात्रियों को सुरक्षित और पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए मानदंड स्थापित करते हैं, ठीक।
यात्रियों को गुणवत्तापूर्ण और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन को हाल ही में five star eat right station प्रमाणन से सम्मानित किया गया है। तो आपका एक और एमसीक्यू निकल आया यहाँ पर। देखिए एक्सप्लेनेशन से ये होता है कि अगर क्वेश्चन कैसे भी घुमा से घुमा कर आपसे पूछ लिया जाए तो आप आंसर उसका दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन क्या निकला कि अभी हाल ही में ऐसा कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसको five star eat right station का सर्टिफिकेट दिया गया है, तो कौन है आपका ये वाराणसी, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, लक्षद्वीप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए देखते हैं कथन क्या है। देखिए इसमें अभी तीन कथन है, फिर ऑप्शन आपके ऐसे आएंगे कि ए पहला और दूसरा सही है कि दूसरा या तीसरा सही है, एक ग्रुप बना के पूछते हैं। तो पहले हम कथन देख लेते हैं। यह केरल उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो क्या ये बात सही है कि जो लक्षद्वीप है वो केरल के हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है? मतलब अगर लक्षद्वीप का कोई मैटर है तो वो कहाँ जाएगा? केरल के हाईकोर्ट में जाएगा, ठीक। दूसरा कि मलयालम राजभाषा है, लक्षद्वीप की भाषा क्या मलयालम है? अभी देखेंगे हम। यह एक जिला केंद्र शासित प्रदेश है। क्या लक्षद्वीप एक जिला केंद्र शासित प्रदेश है? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं पहले। देखिए नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। आपको सही उत्तर बताना है। तो ए ऑप्शन में कि एक और दो केवल, मतलब क्या कथन जो थे तीन, तीन में से पहला और दूसरा ही सही है। बी है दो और तीन, क्या दूसरा और तीसरा ही सही है? सी है केवल एक और तीन, यानी कि क्या केवल पहला और तीसरा सही है? और डी है आपका एक दो तीन, क्या तीनों कथन सही हैं? चलिए देखते हैं। देखिए पहला कथन क्या था, यह केरल उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है, तो ये बिल्कुल सही है। देखिए भारत का मैप आप लोग देखते हैं ऐसे, यहाँ पर क्या है आपका ये केरल, और यहाँ पे आपका लक्षद्वीप, इधर आपका अंडमान निकोबार है। ये जो लक्षद्वीप है ये इसी के अधिकार क्षेत्र में आता है, केरल के न्यायालय की बात हो रही है, ठीक है। और ये एक क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, आप सबको पता है। और ये इसके जो, क्योंकि ये इतना छोटा है कि इसके लिए स्पेशल कोई हाईकोर्ट नहीं बनाया जाएगा, ये बहुत ही छोटा सा है, तो इसका जो है न्यायालय संबंधित जो मामले सीधे वो केरल के अंतर्गत हाईकोर्ट के अंतर्गत आते हैं। तो यही यहाँ पे कह रहा है, ये बिल्कुल सही कथन है आपका। दूसरा है कि मलयालम राजभाषा है, क्या लक्षद्वीप की भाषा मलया, मलयालम है? तो पहली बात केरल की राजभाषा क्या है? मलयालम है। तो यह लक्षद्वीप की भाषा भी मलयालम है। ज्यादातर चीजें क्या है इसी से रिलेटेड हैं, ठीक। इसके लिए इतना छोटा है कि इसके लिए हर चीज अलग से नहीं बनाई जाएगी, तो केरल के अंतर्गत ही बहुत सारी चीजें आ जाती हैं।
तो मलयालम राजभाषा है, क्योंकि ये मलयालम ही यहाँ पर ज्यादातर बोली जाती है, जो मूल भाषा है वो मलयालम है। तीसरा कथन है यह एक जिला केंद्र शासित प्रदेश है, तो बिल्कुल सही भी बताया आपको, यह एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो आपके कथन क्या थे, ऑप्शन क्या थे, तो तीनों सही हैं। ठीक, थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं लक्षद्वीप के बारे में। देखिए ये एक्सप्लेन करने से अब यहीं से आपके पांच छह एमसीक्यू बन जाएंगे, एक क्वेश्चन से आपके पांच छह क्वेश्चन बन जा रहे हैं। लक्षद्वीप केरल के तट से 280 किलोमीटर से 480 किलोमीटर की दूर दूरी पर लक्षद्वीप सागर में, ठीक, लक्षद्वीप सागर में 36 एटॉल और प्रवाल भित्तियों का एक उष्णकटिबंधीय द्वीप समूह है। देखिए इस बात को समझिए, बहुत टफ लग रहा है पढ़ने में। पहली बात हम यहाँ पे समझेंगे 36, पहली बात अगर क्वेश्चन आए कि जो लक्षद्वीप है आप कितने द्वीपों का समूह है, 36, हालांकि अब 35 बचे हैं, अभी मैं बताऊंगी। तो 36 वहां पे प्रवाल द्वीप है। ये द्वीप कैसे हैं, प्रवाल द्वीप हैं, यानी प्रवाल द्वीप जैसे कोरल्स जिनको बोलते हैं, मूंगा भी बोलते हैं। तो प्रवाल द्वीप क्या होते हैं, जो एक एक समुद्री जीव होता है जो बहुत ही छोटा होता है, उसको कोरल बोलते हैं। और वो जो होता है मूंगा, वो छोटा छोटा क्या करता है, ऐसे बहुत सारे गुच्छे में होते हैं, एक साथ समूह में रहते हैं, और ऐसे छोटे छोटे क्या करते हैं, ज्वाइंट करके क्या करते हैं, अपने ऊपर एक बहुत ही हार्ड, एक बहुत ही क्या कहते हैं, बहुत हार्ड एक छत बना लेते हैं, अपने चारों तरफ खोल बना लेते हैं, बहुत ज्यादा हार्ड होता है वो। और यही जो खोल होता है उनका, जो ऊपर की जो उनकी छत होती है, सेल्फ होती है, तो बहुत ज्यादा हार्ड होती है। वो एक क्या करते हैं, सब ज्वाइंट होकर काफी बड़ा आकार ले लेते हैं और वो बन जाता है एक प्रवाल द्वीप। ठीक है, तो प्रवाल द्वीप कैसे निर्मित होता है, जो मूंगा होते हैं, जो प्रवाल कोरल्स होते हैं, वो छोटे छोटे मिल करके क्या करते हैं, एक चट्टान बना देते हैं। और वो चट्टान जब जुड़ करके एक थोड़ा बड़ा आकार ले लेता है तो उसको हम क्या कहते हैं, प्रवाल द्वीप कहते हैं। जो आपका लक्षद्वीप है ऐसे ही प्रवाल द्वीपों से बना है। कितने प्रवाल द्वीप हैं इसमें, 36 हैं। ठीक है, अब वर्तमान में 35 रह गया, अभी बताएंगे एक कौन सा गायब हो गया है, गायब क्या हो गया अभी बताते हैं। देखिए, और एटॉल लिखा है यहाँ पे, एटॉल और प्रवाल भित्तियों द्वारा। एटॉल क्या होते हैं, जैसे कि लक्षद्वीप है ये आपका, तो इसमें बहुत सारे द्वीप हैं, तो कुछ द्वीप ऐसे होते हैं रिंग के टाइप के, मतलब इधर समुद्र है, बीच में पानी है, और ये ये आपकी आ, क्या कहते हैं धरती, कुछ जो ये है हार्ड पार्ट, ठीक है, भूमि, यहाँ पे ये भूमि है, ठीक है, जिन जो कोरल्स ने बनाई है, तो किनारे समुद्र पानी, बीच में पानी है, रिंग शेप में है ये, तो इनको क्या कहते हैं, एटॉल कहते हैं। ये ज्योग्राफी में आप लोग पढ़े होंगे एटॉल, याद रखिएगा, ठीक है। और उष्णकटिबंधीय द्वीप समूह है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो आपके लक्षद्वीप के जो द्वीप हैं किस तरह के द्वीप समूह है, उष्णकटिबंधीय है, ये भी आप लोग ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। उष्णकटिबंधीय है मतलब कि यह कर्क और मकर रेखा के बीच में है। कर्क और मकर रेखा के बीच में के एरिया क्या कहलाता है? उष्णकटिबंधीय। ठीक, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच में जो है ये स्थित है, इसीलिए इनको उष्णकटिबंधीय द्वीप समूह कहा जाता है। अगर इसके ऊपर होता साढ़े तेईस डिग्री के ऊपर नॉर्थ, नॉर्थ में या साउथ में, तब ये शीत, शीत कटिबंधीय कहलाता। तो याद रखिएगा वर्तमान में पैंतीस द्वीप हैं। प्रेजेंट में कितने? पैंतीस ही रह गए हैं, पहले छत्तीस थे, क्योंकि जो पराली द्वीप है यह, यह एक द्वीप जो है समुद्री कटाव के कारण पानी में डूबा हुआ है। ठीक है, समुद्री कटाव के कारण लहरें ऐसे कटता गया कटता गया तो वो पानी उसका जो ऊपर का हिस्सा घिस गया, वो पानी के अंदर डूब गया है। ठीक, इसलिए अब ये पैंतीस है। लक्षद्वीप का अर्थ मलयालम में एक लाख द्वीप है। ठीक, लक्षद्वीप का जो मीनिंग है वो क्या है? एक लाख द्वीप। हालांकि पैंतीस छत्तीस द्वीप ही हैं जो इस क्षेत्र में आधिकारिक और व्यापक रूप से बोली जाने वाली मूल भाषा है। ठीक है, इनकी लैंग्वेज में कहा जाता है एक लाख द्वीप लक्षद्वीप का मीनिंग। मत्स्य पालन सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है। देखिए अगर क्वेश्चन आता है लक्षद्वीप का सबसे महत्वपूर्ण उद्योग क्या है, तो मत्स्य पालन है। सॉरी, मत्स्य पालन लक्षद्वीप का सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है। द्वीप भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बनाता है, जो ऑप्शन में आपके कथन में था तो ये बिल्कुल सही था, जो भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बनाता है और उनका कुल सतह क्षेत्र सिर्फ बत्तीस किलोमीटर है। सोच लीजिए, ये सारे पैंतीस छत्तीस द्वीप मिलाकर के कितना बनाते हैं एरिया? बत्तीस किलोमीटर, बत्तीस किलोमीटर वर्ग है, यानी स्क्वायर में लिखते हैं हम क्षेत्रफल तो बत्तीस वर्ग किलोमीटर है कह सकते हैं। चलिए, कावारत्ती केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है, तो लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? कवारत्ती। याद रखिएगा, एग्जाम में कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और यह क्षेत्र केरल उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है, जो मैंने आपको बताया था, क्योंकि बहुत ही छोटा है, इसके लिए कोई स्पेशल हाईकोर्ट नहीं बनाया जाएगा, इसको केरल उच्च न्यायालय के अंतर्गत ही रख दिया गया है। और यह एक जिला शासित प्रदेश भी है। इन द्वीपों को पहले लक्कादीव, मिनिकॉय, अमिन दीवी द्वीप के नाम से जाना जाता था। देखिए इसका नाम पहले क्या था, इतना बड़ा था, अब उसको क्या बदल कर कर दिया गया है, लक्षद्वीप। वैसे अच्छा ही किया गया क्योंकि बहुत ही बड़ा, लेने में बड़ा।
देखिए, लकाद्वीप, मिनिकॉय और अमीन दीवी, लक्षद्वीप का पहले नाम ये था, ठीक, तीन वर्ड का है और अब इसका नाम लक्षद्वीप कर दिया गया। तो कब किया गया ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कब किया गया? एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को, ठीक। इसका नाम बदलकर क्या है, लक्षद्वीप कर दिया गया है। तो ये डेट आप बिल्कुल याद रखिएगा, एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कुडनकुलम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र जो सुर्खियों में है किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन पहले देख लेते हैं, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना। तो किस राज्य में स्थित है? कुडनकुलम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र आपका तमिलनाडु में स्थित है। थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में स्पष्ट किया है कि रूस के राजकीय नाभिकीय ऊर्जा निगम रोस, रोसाटोम, ये इंपॉर्टेंट है, तो रूस में उनका जो नाभिकीय ऊर्जा निगम है रोसाटोम, उसने क्या किया है, कुडनकुलम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र के लिए अधिक उन्नत ईंधन विकल्प की पेशकश की है। ठीक है, रूस की तरफ से किया जा रहा है। केंद्र सरकार ने हाल ही में बताया कि टीवीएस टू एम ईंधन, ये क्या है, नाभिकीय संयंत्र में प्रयुक्त न्यूक्लियर फ्यूल है, की पहली खेप रूस से मई जून 2022 में प्राप्त हुई है। तब यहाँ क्वेश्चन ये भी मिल सकता है कि कहाँ से भारत मंगा रहा है जो ये फ्यूल है, न्यूक्लियर फ्यूल, तो रूस से मंगाया है इस संयंत्र के लिए। तथा उन्हें कुडनकुलम संयंत्र की इकाई एक में लगाया गया है जो संतोषजनक स्तर पर काम कर रही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत सरकार द्वारा जारी राज्यों और जिलों के लिए सामाजिक प्रगति सूचकांक में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ स्थान मिला है? देखिए ये क्या है, सामाजिक प्रगति सूचकांक, सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स, ठीक, याद रखिए सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स है ये। किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ स्थान मिला है? अब ये किस लिए है ये इंडेक्स? ये इंडेक्स बताती है कि कौन सा राज्य जो है सामाजिक स्तर पर बहुत अच्छा काम कर रहा है, कि वहां पर लोगों को स्वतंत्रता भी है, वहां पर लोगों को साफ पानी मिल रहा है, साफ सफाई रहती है उनके राज्य में, बहुत सारी चीजें हैं कि उनका जीवन जो लोगों का है वो अच्छा रहे। इस लेवल पे ये इंडेक्स बनाई गई है कि कौन अच्छा बेहतर काम कर रहा है, कौन खराब काम कर रहा है। तो किसको मिला है पहला स्थान? ऑप्शन पहले देख लेते हैं। पहला है गोवा, दूसरा पुडुचेरी, तीसरा हिमाचल प्रदेश और चौथा आपका लक्षद्वीप। तो इसमें जो पहला स्थान मिला है वो मिला है आपका पुडुचेरी को, ठीक। यानी कि पुडुचेरी में सबसे ज्यादा क्या कहते हैं सफाई है, वहां पर जल लोगों को मिल रहा है, जो लोगों का जीवन है, सामाजिक जो जीवन है लोगों का बेहतर है। देख लेते हैं और इसके बारे में थोड़ा सा।
हाल ही में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने, देखिए ये नाम याद रखिएगा, ने institute for competitiveness and social progress imperative के साथ आज E A C P M, E A C P M, ये ई ए सी क्या है? यही है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल, ठीक, द्वारा अनिवार्य भारत के राज्यों और जिलों के लिए सामाजिक प्रगति सूचकांक जारी किया है। किसने जारी किया है ये याद रखिएगा, एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं कि ये रिपोर्ट किसने जारी की है, ठीक है, ये इंडेक्स किसने जारी किया है, आर्थिक सलाहकार परिषद ने इसके साथ मिलकर के किया है। पुडुचेरी का को देश में उच्चतम एसबीआई स्कोर है। देखिए पुडुचेरी का स्कोर कितना है, याद रखिए पैंसठ दशमलव नाइन नाइन। अब पैंसठ दशमलव निन्यानवे भी बोल सकते थे, नहीं बोला क्यों? क्योंकि दशमलव के बाद जो अंक है उनको एक साथ नहीं पढ़ते, अलग अलग पढ़ा जाता है। जैसे इसको हमने पैंसठ पढ़ा, बट ये अब दशमलव के बाद आ गया है, ठीक है, तो हम इसको नाइन नाइन पढ़ेंगे, ठीक है, इतना है। जिसका श्रेय व्यक्तिगत स्वतंत्रता, जो जो आपका ये सूचकांक है ये किस बेस पर दिया जाता है, तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता और पसंद, आश्रय, रहने की व्यवस्था और जल और स्वच्छता जैसे घटकों में इसके उल्लेखनीय प्रदर्शन को दिया जाता है। जो भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश इन क्षेत्रों में बहुत अच्छा काम करता है उसको इस इंडेक्स में क्या स्कोर दिया जाता है, उस हिसाब से उनकी रैंक तय की जाती है। तो सबसे अच्छा स्कोर मिला है पुडुचेरी को। देखते हैं इसके अलावा किस किस को क्या स्कोर मिला है। हम्म लक्षद्वीप और गोवा क्रमशः पैंसठ दशमलव आठ नौ और पैंसठ दशमलव पांच तीन के स्कोर के साथ इसके पीछे हैं, यानी सेकंड नंबर आपका लक्षद्वीप का है पुडुचेरी के बाद, और थर्ड नंबर आपका गोवा का है। और सबसे बेकार प्रदर्शन किसने किया है? झारखंड और बिहार ने, ठीक है। तो झारखंड का स्कोर कितना है? तैतालीस दशमलव नौ पांच और बिहार का स्कोर आपके क्या है? चवालीस दशमलव चार सात। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिग्गज फुटबॉलर गैरेथ बेल ने फुटबॉल से संन्यास ले लिया है, वह किस देश के खिलाड़ी हैं?
किस देश के खिलाड़ी हैं? ऑप्शन देख लेते हैं पहले, फ्रांस, इंग्लैंड, वेल्स, पुर्तगाल। तो किस देश के खिलाड़ी हैं? ये है वेल्स के खिलाड़ी। अब इनको याद कैसे करेंगे? एक ट्रिक है, जैसे गैरेथ बेल लिखा है, बेल लिखा है, बेल से वेल्स, बेल से वेल्स, तो ऐसे भी आप को रिलेट करके याद कर सकते हैं, क्योंकि ये सब नेम जो है अक्सर कंफ्यूज कर देते हैं एग्जाम में। इनके बारे में थोड़ा और डिटेल में जान जान लेते हैं गैरेथ बेल के बारे में। देखिए, पांच बार चैंपियंस लीग विजेता, ठीक, ये जो है पांच बार के क्या चैंपियंस लीग विजेता और वेल्स के star footballer Gareth Wales Gareth Bale ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी है। गैरेथ बेल ने हाल ही में कतर में फीफा 2022 वर्ल्ड कप में, देखिए ये भी याद रखिएगा आप, ये आपको यहीं पे मिल गया एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, जो फुटबॉल के लिए जो फीफा 2022 वर्ल्ड कप हुआ है तो कहाँ पर हुआ है? कतर में हुआ है। अभी लेटेस्ट का है 2022 में हुआ, तो आप जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में डायरेक्ट यहीं से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो कतर में हुआ है। ठीक है, मैं अपने देश का प्रतिनिधित्व किया था। गैरेथ बेल ने वेल्स के लिए इंटरनेशनल डेब्यू मई 2006 में किया था। इन्होंने कब खेलना डेब्यू किया था, खेलना शुरू किया था वेल्स के लिए? मई 2006 में। वह अब तक वेल्स के लिए सबसे अधिक गोल करने वाले खिलाड़ी हैं, जिन्होंने वेल्स के लिए 111 बार खेलते हुए 41 इंटरनेशनल गोल किए हैं। ठीक, ये इनकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्रांस फुटबॉल टीम के कप्तान कौन थे जिन्होंने हाल ही में इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास ले लिया है? ठीक है, तो देख लेते हैं पहले इनके name. Hugo Lloris, Kylian Mbappe, Olivier Giroud, Antoine Griezmann. तो कौन है? ह्यूगो लोरिस। ये कौन थे? फ्रांस फुटबॉल टीम के ये कप्तान थे जिन्होंने अभी संन्यास ले लिया है, इसलिए चर्चा में आ गए हैं। तो थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं इनके बारे, बारे में, इन्होंने और क्या क्या किया है। फ्रांस फुटबॉल टीम के कप्तान ह्यूगो लोरिस ने इंटरनेशनल फुटबॉल को अलविदा कह दिया है। हाल ही में संपन्न हुए फीफा 2022 वर्ल्ड कप में उन्होंने फ्रांस टीम का नेतृत्व किया था। उनकी कप्तानी में फ्रांस ने रूस में आयोजित फीफा वर्ल्ड कप 2018 में विश्व चैंपियन बना था। तो ये एक और क्वेश्चन हो गया आपका, 2018 में जो अभी 22 में हो रहा है, तो 18 में जब हुआ था तो रूस में हुआ था जब, तो ये वर्ल्ड विश्व चैंपियन बना था फ्रांस इनकी कप्तानी में। उन्हें 2018 में Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया था। तो एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, ये क्या है? Knight of the Legion of Honour. देखिए ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। जैसे भारत में क्या है सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार? भारत रत्न। ऐसे जो फ्रांस का जो शीर्ष नागरिक पुरस्कार है वो कौन सा है? Knight of the Legion of Honour. ठीक, भारत में कितने नागरिक पुरस्कार होते हैं। भारत रत्न मैंने आपको बताया सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है भारत रत्न। ये मैं बता दे रही हूँ, एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कभी कभी। तो सर्वोच्च पूछे अगर तो भारत रत्न बताइएगा। उसके बाद क्या नागरिक पुरस्कार आते हैं? पद्म पुरस्कार आते हैं। उसके बाद पद्म पुरस्कार आते हैं इसके बाद। तो कौन कितने हैं पद्म पुरस्कार? तीन हैं आपके। कौन कौन से? जो पद्म पुरस्कारों में जो सबसे बड़ा है पद्म विभूषण, आप लोगों को दिख रहा है नीचे? हम्म दिख रहा है। और दूसरा है आपका पद्म भूषण और तीसरा है आपका पद्म श्री। ठीक, तो ये चार नागरिक पुरस्कार हैं भारत में। और क्रम आप लोगों को पता है, भारत रत्न सबसे बड़ा है, उसके बाद पद्म विभूषण है और उसके बाद पद्म भूषण है और फिर पद्म श्री है। तो ये किसको दिया जाता है? भारत रत्न बहुत ही कम लोगों को दिया जाता है जो वाकई में जिसने बहुत ही बड़ी चीज की हो भारत के लिए। और पद्म विभूषण जो होता है ये भी बहुत विशिष्ट उपलब्धि उपलब्धि के लिए दिया जाता है, जो बिल्कुल असाधारण सा काम हो और बहुत ही अच्छा काम किया हो जिसने। और पद्म भूषण जी, जी ये भी उसके लिए दिया जाता है, उससे थोड़ा सा सेकंड रैंक का है, लेकिन ये भी है कि अच्छा काम करने के लिए दिया जाता है। और पद्मश्री उसके बाद वो भी अच्छा काम करने के लिए जाता है। एक श्रेणी बना दी गई है, इन्होंने कोई अच्छा काम किया पद्मश्री मिला, और अच्छा काम कर दिया पद्म पद्म भूषण मिल गया, और भी बहुत ही अच्छा काम कर दिया पद्म विभूषण कर, मिल जाता है। और जो बहुत ही ज्यादा असाधारण काम कर दिया उसको भारत रत्न मिल जाता है। ये क्रम है, ठीक है। तो अगला देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं, सात जनवरी, दस जनवरी, पंद्रह जनवरी, पांच जनवरी। तो कब मनाया जाता है? ये मैक्सिमम लोगों को पता होगा, दस जनवरी को, क्योंकि अभी एक दो दिन पहले ही तो था आपका। विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? दस जनवरी को। अब एक चीज याद रखिएगा यहाँ पे, ये विश्व का हिंदी दिवस पूछा गया है तो हमने दस जनवरी बताया है। अगर राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछा जाए तो कब मनाया जाता है आपका? चौदह सितंबर को, याद रखिएगा। चलिए, इससे भी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। प्रतिवर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस दुनिया भर में भाषा के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए, किस भाषा के प्रति? हिंदी भाषा के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। यह दिवस उस दिन के सम्मान में मनाया जाता है जब भारत की आधिकारिक भाषा हिंदी संयुक्त राष्ट्र महासभा में पहली बार बोली गई थी। ठीक, वर्ष 1975 में नागपुर में पहली बार विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन हुआ था। ये आपके लिए एक और क्वेश्चन आ गया यहाँ पर, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में कि पहली बार विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर हुआ था? 1975 में नागपुर में हुआ था। तब से प्रतिवर्ष दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में इस तरह के सम्मेलन आयोजित किए किए जाते रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस वर्ष पचहत्तरवां सेना दिवस किस शहर में आयोजित किया जाएगा? ठीक, पचहत्तरवां है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक चीज और हो जाती है जब आपका कभी पच्चीसवां, पचासवां, खासकर सवां, पचहत्तरवां, इस तरह के जब डेट होती है तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये पचहत्तरवां सेना दिवस है, तो किस शहर में आयोजित किया जाएगा? भोपाल में, पुणे में, बेंगलुरु में कि अहमदाबाद में? तो कहाँ आयोजित किया जाएगा आपका? बेंगलुरु में। थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं इसको। 15 जनवरी 2023 को, देखिए ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपका एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपका जो सेना दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो 15 जनवरी 2023 को। सॉरी, अगर सिर्फ दिवस पूछे तो 15 जनवरी को, और इस बार क्या है 2023 चल रहा है तो हमने लिखा है 2023 को 75वें सेना दिवस समारोह का आयोजन बेंगलुरु में हो रहा है। यानी 2023 वाला जो सेना दिवस है वो कहाँ पे आयोजन हो रहा है? बेंगलुरु में हो रहा है। यह पहली बार है जब यह कार्यक्रम देश की राजधानी के बाहर आयोजित होगा। यानी कि हर साल ये कहाँ होता था? देश की राजधानी दिल्ली में होता था, लेकिन अब पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये राजधानी के बाहर सेलिब्रेट हो रहा है। मेजर जनरल रवि मुरुगन जीओसी हैं जो कर्नाटक और केरल उपक्षेत्र ने बताया कि यह दक्षिण भारतीय लोगों के लिए भारतीय सैन्य क्षमताओं को प्रदर्शित करने और बढ़ावा देने के लिए एक अवसर होगा। पहली बार नई दिल्ली से बाहर हो रहा है तो उन लोगों के लिए क्या साउथ में हो रहा है, बंगलुरु कहाँ है? साउथ में है, तो ये उन लोगों के लिए क्या है, एक मौका है, एक अवसर है अपना प्रतिभा दिखाने का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पीएम मोदी 12 जनवरी 2023 को 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य में करेंगे? देखिए क्वेश्चंस में ही आपका क्या है, एक और क्वेश्चन छिपा है कि 12 जनवरी को क्या राष्ट्रीय युवा महोत्सव, तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, तो 12 जनवरी को मनाया जाता है। और इस बार 2023 में कहाँ पर मनाया जाएगा, किस राज्य में? ऑप्शन देख लेते हैं, कर्नाटक, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान। कहाँ पर? कर्नाटक में। क्या होगा कर्नाटक में? 12 जनवरी 2023 को 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया जाएगा कर्नाटक में। थोड़ा और डिटेल देख लेते हैं इसकी।
पीएम मोदी 12 जनवरी 2023 को कर्नाटक के हुबली में, देखिए ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस बार कहाँ आयोजित हुआ है, कर्नाटक ना देकर के हुबली दे दे ऑप्शन में, तो ध्यान रखिएगा। छब्बीसवां है, ठीक है, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का शुभारंभ करेंगे। यह कार्यक्रम राष्ट्रीय युवा दिवस पर आयोजित किया जा रहा है। राष्ट्रीय युवा दिवस पर आयोजित हो रहा है, यानी कि 12 जनवरी को आपका राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। यह दिवस स्वामी विवेकानंद की जयंती पर उनके मूल्यों, शिक्षाओं, उपलब्धियों का सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। तो एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि जो भारतीय युवा दिवस है वो क्यों मनाया जाता है, ठीक है, किसकी जयंती पर मनाया जाता है, तो स्वामी विवेकानंद की जयंती पर मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? कि उनके जो मूल्य हैं, उनके जो मूल्य हैं स्वामी विवेकानंद जी की, उनकी जो शिक्षाएं हैं, उनकी उपलब्धियां हैं, उनका सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। और किया क्या जाता है? राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष देश के मेधावी युवाओं को राष्ट्रीय पहचान दिलाने के साथ साथ उन्हें राष्ट्रीय विकास की ओर प्रेरित करने के लिए किया जाता है। तो इस जो युवा दिवस पर क्या किया जाता है, जो देश के जो मेधावी युवा हैं, जो ब्रिलियंट बच्चे हैं, उनको क्या किया, मौका दिया जाता है, उनको फ्यूचर में कुछ अच्छा करने के लिए इंस्पायर किया जाता है, उनकी हेल्प की जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है। क्रिकेटर ड्वेन प्रिटोरियस ने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश के खिलाड़ी हैं? ऑप्शन देख लेते हैं, Australia, South Africa, New Zealand, England. तो ये आपके जो ड्वेन प्रिटोरियस हैं ये आपके साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं। थोड़ा और इनके डिटेल के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये क्रिकेटर है और जो यहाँ पे आईपीएल में आपकी सुपर चेन्नई, चेन्नई सुपर किंग्स होती है उसमें भी ये जो टीम है उसमें इन्होंने खेला है। चलिए देख लेते हैं, साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर है ये ड्वेन प्रिटोरियस ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। वह इंटरनेशनल क्रिकेट में 60 मैच खेलते हुए 77 विकेट हासिल किए, ये इनकी उपलब्धि है। साथ ही 536 रन भी बनाए हैं। वह आईपीएल में देखो सीएसके जो मैं आपको बता रही थी, चेन्नई सुपर किंग्स जो आईपीएल की जो एक टीम है, इसमें भी इसके लिए भी खेले हैं, जैसी टीमों के लिए खेल चुके हैं। इनके अलावा प्रिटोरियस थर्टी, तीस, तीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच भी खेल चुके हैं ये, जिसमें वह 35 विकेट और 261 रन इन्होंने बनाए थे। ये इनकी एक और उपलब्धि है। चलिए आज का Current Affairs आपका कंप्लीट हो गया है। चलिए आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। अगर कोई भी आपको क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और जो आज की क्लास का जो पीडीएफ है आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.